एक पुरानी बॉल्पेन की रिफिल और एक सीरींच से हम एक बहुत ही दिलकश्व वारा बना सकते हैं इसके लिए आप सबसे पहले पुरानी बॉल्पेन की रिफिल ले इसकी नोख निकालें जो अकसर पीतल की बनी होती है और सुई से इसे एक तरब धपका दे जिससे निप की उपरी सते में दसी हुई छोटी सी गेन बाहा निकलाएगी यहां आप निप और गेन देख सकते हैं अब निप पर थोड़ा सा सुराख होगा जिससे पवारा निकलेगा फिर एक इंजेक्शन बोतल का रबर कड़कन ले और इस में एक सुई से सुराख बनाएं और इस सुराख में इसी रिफिल को मजबूती से धसा दे अब यह वही रिफिल है जिसकी गेन निकाली गई है और जिसकी निप पर एक छोटा सा सुराख है अब इस धकन को इंजेक्शन की बोतल में नजब करें बोतल में रंगीन पानी भरें फिर एक नई सीरिंज लें और इसकी सुई को मोड लें सुई को रबर के धकन में धसाएं इसके बाद जैसे ही आप प्लंजर को अंदर दबाएंगे आपको तजब होगा कि रिफिल की नोक में से तेजी से फवारा निकलेगा और काफी तेजी से उपर उठेगा काफी देर तक ये फवारा निकलता रहेगा आप चाहें तो एक बड़ी सीरिंज को एक बोतल के डखकन में नस्ब कर सकते हैं और दूसरी तरफ एक रिफिल होगी और बोतल में पानी भरा होगा और जब आप बड़ी सीरिंज के प्लंजर को दबाएंगे तो फवारा तेजी से उठेगा ये बहुत ही हुबसूरत नजारा है अगर आप प्लंजर को बाहर कीचेंगे तो आप देखेंगे के बोतल में पानी के बुलबुले आ रहे हैं एक बार फिर से प्लंजर को दबाने पर उचा फवारा उत्ता नजर आएगा